आपसे एक सवाल है, अगर आपके पास 86,400 रुपये हुए और कोई बंदा आपसे 400 रुपये लेके चले गया तो आप उस 400 रुपये को पाने के लिए छियासी हज़ार रुपये को बर्बाद कर दोगे? नहीं ना? लेकिन बहुत ही दुख की बात है कि दुनिया के मैक्सिमम लोग ऐसा ही कर रहे हैं। अगर उनसे कोई चार सौ रुपया लेके चले गए तो वो लोग छियासी हज़ार रुपया बर्बाद कर देते हैं। कैसे? चलिए थोड़ा समझते हैं। You know हमारे पास हर दिन छियासी हज़ार चार सौ सेकेंड होते हैं और कोई बंदा हमारा थोड़ा सा वक्त बर्बाद कर देता है, चार सौ सेकेंड बर्बाद कर देता है, तो हम लोग पूरा दिन भर और छियासी हज़ार सेकेंड उस बात को सोचने में बिता देते हैं, उस बात को सोचते रहते हैं कि आखिर उस बंदे ने मेरे साथ ऐसा किया क्यों। तो ये कितनी बड़ी बेवकूफ़ी वाली बात है कि किसी ने अगर हमारा थोड़ा सा वक्त बर्बाद कर दिया तो हम लोग दिन भर उसके बारे में ही सोचते रह जाते हैं कि उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया और वो क्यों ऐसा कर सकता है। तो ये तो अक्लमंदी वाली बात नहीं हुई, लेकिन मैक्सिमम लोग ऐसा करते हैं। और ये लेसन मैंने इंडिया के one of the best educator में से एक अंकुर वारिकू सर से सीखा है। ज़िंदगी में हमें, हम लोगों को बहुत सारे लोग मिलेंगे, कुछ अच्छे मिलेंगे, कुछ बुरे मिलेंगे और कुछ हमारा बहुत सारा वक्त बर्बाद करने के पीछे लगे होंगे और कुछ बर्बाद कर भी देंगे। तो क्या हम लोग उन्हीं लोगों के बारे में सोचते रहें? बिल्कुल नहीं। हम लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि जो हो गया उसे छोड़ देना चाहिए क्योंकि वो पास्ट हो गया। अब जो आगे है, जो हमारे पास वक्त बचा है, हम लोगों को उसको यूटिलाइज़ करना चाहिए। वेल then, ये लेसन आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं, अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक ज़रूर बताएं ताकि मैं इम्प्रूव कर सकूं। This is FARHAN SHAMIMI, thank you so much.